Reflex एक्शन और reflex arc को समझने से पहले एक सीरीज समझ लीजिए, उसके बाद हम स्पाइनल कॉर्ड के टीएस सेक्शन पर जाएंगे। पहले आपको ये बता दें कि बॉडी में जो सिस्टम है ये इस तरीके से काम कर रहा है कि हमारा जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, नर्वस सिस्टम का जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, इसका काम ये होता है कि बॉडी में जहाँ कुछ जो कुछ भी हो रहा है उसके सारे मैसेजेस ब्रेन और स्पाइनल ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को जाते हैं। ये आपका ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड ही आपका कहलाता है सीएनएस। ठीक है, तो जितने भी मैसेजेस ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के जाते हैं यही इसको प्रोसेस करने का काम करते हैं, यानी कि डिसीजन जो लेना होता है, जो एक्शन लेना होता है, उसको डिसाइड करते हैं कौन, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। लेकिन जो कुछ ऐसे मैसेजेस आते हैं जिनमें जो एक्शंस लेने होते हैं उन एक्शंस को काफ़ी सोच समझ कर लेना होता है, ठीक है, जिसमें थिंकिंग इन्वॉल्व होती है, यानी जो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस प्रोसेसिंग जिसकी होनी होती है उसमें हमेशा ब्रेन इन्वॉल्व हो, ब्रेन उसमें इन्वॉल्व होगा। लेकिन जो छोटे मोटे रिस्पॉन्सेज, छोटे मोटे मैसेजेस आते हैं हमारी बॉडी से, उनको उनमें क्या एक्शन लेना है, जिन एक्शंस जिन जिनको एक्शन लेने के लिए ज़्यादा थिंकिंग की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा सोचने समझने की हमको ज़रूरत नहीं कि हमको करना क्या है एक्चुअली में। तो जो थिंकिंग रिक्वायर्ड नहीं है, जिनको जिनमें हमको सोचने की ज़रूरत नहीं, तुरंत एक्शन लेना है और सिंपल सा एक्शन होता है, वो सारे डिसीजन स्पाइनल कॉर्ड खुद अकेला लेता है, ब्रेन को ट्रांसमिट नहीं करता है। वैसे टेम्परेली सारे के सारे मैसेजेस बॉडी में जो कुछ हो रहा है वो सारे के सारे मैसेजेस सेंसरी न्यूरॉन से स्पाइनल कॉर्ड तक आते हैं पहले। अब स्पाइनल कॉर्ड ये डिसाइड करता है कि जो हमारा मैसेज, ये जो मैसेज आया है, ये मैसेज किस लेवल का है, क्या इसको हाई प्रोसेसिंग की ज़रूरत है, क्या इसको ज़्यादा प्रोसेसिंग की ज़रूरत है या थिंकिंग की ज़रूरत है। ठीक है, जिसमें कुछ हमारे प्रीवियस इनकाउंटर्स हैं, प्रीवियस इन्फॉर्मेशंस हैं, जो हमारी नॉलेज है, जो हमारी थिंकिंग की जो कैपेबिलिटी है, उस हिसाब से जो हमको, जो हमारी मेमोरी है उसके हिसाब से हमको उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना है और थिंकिंग लेवल पर जाकर हमको कॉम्प्लेक्स डिसीजन लेना है। तो अगर ऐसा डिसीजन कोई लेना हो तभी वो मैसेज जो है ब्रेन को ट्रांसमिट किया जाएगा, अदरवाइज जो नॉर्मल मैसेज होते हैं वो स्पाइनल कॉर्ड अकेला डील कर लेता है। ठीक है, तो हम लोग Reflex एक्शन और reflex arc की बात करने आ रहे हैं। वैसे Reflex एक्शन और reflex arc में रैपिडली क्या है, एक ब्रेन के वर्क करने का तरीका बताया गया है, खासकर तब बताया गया है जब कभी भी आप बॉडी को एक सडन रिस्पॉन्स देना होता है, यानी कि तुरंत एक्शन लेना होता है। बॉडी में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बॉडी के लिए हार्मफुल होती हैं और आपको तुरंत रिस्पॉन्स देना होता है। अगर आपने रिस्पॉन्स लेने में लेट कर दिया तो वो नुकसान हो जाएगा। इस वजह से कभी भी जब भी बॉडी में कोई सडन रिस्पॉन्स देना हो, ठीक है, एक स्पॉन्टेनियस रिस्पॉन्स, एक automatic response, stereotyped, short lived, mechanical response देना हो, ठीक है, तो ऑलवेज स्पाइनल कॉर्ड ही इन्वॉल्व होता है। ठीक है, कभी भी वो मैसेज ब्रेन को नहीं दिया जाता। जैसे फॉर एग्जांपल कभी आपको कांटा गड़ गया, या कभी आपने हॉट प्लेट टच कर ली, या कभी आपको करंट लग गया हाथ में, तो करंट लगना, हॉट प्लेट लगना, पिन चुभना, ये आपके बॉडी को ये बताता है कि ये हमारे लिए हार्मफुल है, ये बॉडी को डैमेज कर सकता है। तो जितना जल्दी से जल्दी हो सकता है हमको एक्शन लेना होता है। तो जब हमको बहुत तेज़ी से एक्शन लेना होता है, फ्रीक्वेंट एक्शन, जितना तेज़ हम एक्शन लेना चाहें, ऐसे जो एक्शंस होते हैं उन एक्शंस को हम लोग बोलते हैं ऑलवेज Reflex एक्शंस। और वो एक्शंस, उनके जो मैसेजेस जाते हैं वो कभी भी ब्रेन को नहीं जाते हैं।
यानी जब भी हमको सडन रिस्पॉन्स देना होता है, तुरंत रिस्पॉन्स देना होता है कभी भी किसी भी स्टिमुलस का, तो वो जो रिस्पॉन्स होता है वो रिस्पॉन्स अकेला स्पाइनल कॉर्ड ही ट्रांसमिट करता है, यानी वो डिसीजन हमेशा स्पाइनल कॉर्ड लेता है। क्योंकि अगर हम क्विक अगर हमने टाइम ले लिया, जैसे कुछ एक्शंस ऐसे होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे कि हमने सामने से अपनी आँखों से शेर देखा, तो शेर, आँखें हमारे सेंसरी ऑर्गन हो गई और ये मैसेज दे रही है हमारे ब्रेन को, ठीक है। तो आ, आ, इसमें तो आप कह सकते हैं कि थोड़े बहुत ब्रेन भी इन्वॉल्व हो रहा है, क्योंकि ब्रेन इसको आइडेंटिफाई करता है कि जो अगर आपने ब्रेन के बारे, अगर शेर के बारे में पढ़ा है तो शेर की क्या, शेर कितना खतरनाक हो सकता है हमारे लिए, वो चीज़ें जो है ब्रेन हमको बताएगा कि हमको एक्शन क्या लेना है, तो भी कोई एक्शन होगा, लेकिन वो Reflex एक्शन में नहीं आएगा। Reflex एक्शन ये होते हैं बॉडी में, जैसे स्पॉन्टेनियसली कोई चीज़ हो जाए हम, हमारे साथ, जैसे कि हम किसी चीज़ को याददाश्त में नहीं रखते हैं, जैसे हमने शेर को देखा और शेर को देखने के बाद हमारा ब्रेन एनालाइज किया, मेमोरी से खंगाला, उसके बाद हमने एक्शन लिया, वो Reflex एक्शन में नहीं आएगा। Reflex एक्शन में वो चीज़ें आती हैं जिसमें कभी भी सोचने समझने की आपको ज़रूरत ही नहीं, मेमोरी की आवश्यकता नहीं, थिंकिंग की ज़रूरत ही नहीं, वो एक्शन अपने आप हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई पत्थर आपकी आंखों की तरफ कोई तेज़ी से आए तो आपकी आंखों की पलकें फटाक से बंद हो जाती हैं, बिना सोचे समझे कि ये क्या चीज़ आ रही है, कितनी खतरनाक हो सकती है, कुछ नहीं, ठीक है। अगर कहीं आपको पिन चुभा तो आप तुरंत हाथ हटा लेते हैं, कहीं आपको करंट से टच हुआ तो तुरंत हटा लेते हैं। मतलब बहुत सारे सेंसरी ऑर्गन्स हमारे बॉडी में ऐसे हैं जो ये तुरंत एनालाइज कर लेते हैं कि जो ये चीज़ है, जो ये स्टिमुलस है हमारे लिए, ये काफ़ी डेंजरस है और हमको तुरंत एक्शन लेना होता है, तो वो सारे एक्शंस हमेशा स्पाइनल कॉर्ड लेता है, ठीक है। और ऐसे सडन रिस्पॉन्सेज, ऐसे स्पॉन्टेनियस रिस्पॉन्सेज, ठीक है, को हम लोग Reflex एक्शन बोलते हैं। इसके बारे में नोट्स आपको हम सेंड कर देंगे, क्लियर। तो एक प्राइमरी पाथवे बताते हैं कि जैसे कोई भी एक वो पार्ट जो पार्ट स्टिमुलस को रिसीव करता है, स्टिमुलस का मतलब क्या हुआ, स्टिमुलस जैसे आप ये कह सकते हो हॉट, जैसे एक पिन है, ठीक है, तो कोई भी चीज़ जो आपको एक्शन लेने पर मजबूर करती है वो कहलाता है स्टिमुलस, यानी जिसकी वजह से एक्शन लिया जाना है वो है स्टिमुलस। स्टिमुलस को जो रिसीव करता है बॉडी में वो होता है रिसेप्टर, ठीक है। हमारी बॉडी में पूरी स्किन पे हर जगह रिसेप्टर्स हैं, तो एक होगा स्टिमुलस, स्टिमुलस वो होगा जो एक्शन क्रिएट करेगा, यानी स्टिमुलस वो होगा जो हमारी बॉडी में Reflex एक्शन क्रिएट करेगा। ये वो स्टिमुलस है जो हमारी बॉडी के लिए खतरनाक है, इसको रिसेप्टर ने रिसीव किया और ये देखा कि ये हमारी बॉडी के लिए डेंजरस है, तो क्या एक्शन लेना है। तो रिसेप्टर्स हमेशा क्या करते हैं, स्टिमुलस को रिसीव करते हैं, ठीक है। स्टिमुलस को जैसे आप पिन चुभना, तो पिन चुभना एक स्टिमुलस हो गया, हॉट प्लेट का हाथ में लगना वो एक स्टिमुलस हो गया, तो वो सारी चीज़ें स्टिमुलस होती हैं। रिसेप्टर वो होते हैं जो स्पेशलाइज्ड हमारे ऑर्गन्स होते हैं, हम सेंसरी ऑर्गन्स, जो उस चीज़ को रिसीव करते हैं, उस मैसेज को डिकोड करते हैं, ठीक है। और अब इसके बाद क्या होता है, ये आपका C N S system. Receptor करते क्या, रिसेप्टर पहले उस मैसेज को कि यहाँ पर कोई स्टिमुलस आया, जैसे पिन चुभा है, तो इसका मैसेज वो एक पर्टिकुलर सीरीज ऑफ न्यूरॉन्स से स्पाइनल कॉर्ड को भेजेंगे। तो वो series of neurons, that series of neurons which transmit the message from receptor to the spinal cord for, for processing, यानी रिसेप्टर से मैसेज जो स्पाइनल कॉर्ड को जाएगा प्रोसेस होने के लिए, वो सारी जो चेन होती है न्यूरॉन्स की, वो कहलाती है आपकी सेंसरी न्यूरॉन की चेन। ये आपकी हो गई सेंसरी न्यूरॉन की चेन। सेंसरी न्यूरॉन करता है क्या है, मैसेज को रिसेप्टर से स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचाएगा। ठीक, अब स्पाइनल कॉर्ड उस मैसेज को प्रोसेस करेगा। प्रोसेसिंग करने के बाद उस सेंसरी न्यूरॉन, सेंसरी इंपल्स को, जो नर्व इंपल्सेस आई थी सेंसरी न्यूरॉन से, वो हो गई, वो हो गई आपकी सेंसरी इंपल्सेस। उन सेंसरी इंपल्सेस को तुरंत कन्वर्ट करेगा एक्शन लेने के लिए, तुरंत ये डिफाइन करेगा कि एक्शन क्या लेना है। ठीक है, ये ब्रेन तक मैसेज नहीं जाना है, ब्रेन तक अगर मैसेज गया तो Reflex एक्शन नहीं हो गया। मतलब जो, जो भी एक्शन स्पाइनल कॉर्ड से ही लिए जा रहे हैं, जो स्पाइनल कॉर्ड खुद ही डिसाइड करता है कि हमको, हमको पता है कि हम डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है, वो सारे एक्शन जो है ब्रेन को नहीं ट्रांसमिट होते हैं। ऐसे कोई रिस्प-, ऐसा कोई मैसेज अगर सी एन एस को आता है जिसमें थिंकिंग की ज़रूरत हो, मेमोरी की ज़रूरत हो, ऐसे मैसेज ब्रेन को ट्रांसफर किए जाते हैं। कोई कॉम्प्लेक्स क्राइटेरिया हो तो वहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड ब्रेन को भेजेगा कि आप डिसाइड करिए कि करना क्या है, और ये काफ़ी टाइम ले लेगा। लेकिन जो Reflex एक्शन होते हैं काफ़ी तेज़ होते हैं, इसलिए ब्रेन तक ट्रांसमिट नहीं किए जाते और तुरंत आपको एक्शन ले, लेना होता है बिना सोचे और समझे, इसीलिए काफ़ी क्विक होते हैं। तो स्पाइनल कॉर्ड तक आपका मैसेज आया, मैसेज को यहाँ डिकोड किया गया, डिकोड करने के बाद ये डिसाइड किया कि एक्शन क्या लेना है, यानी इस सेंसरी इंपल्सेस को कन्वर्ट किया जाएगा मोटर इंपल्सेस में, और ये मोटर इंपल्सेस यानी कि जो एक्शन लेने वाले इंपल्सेस हैं, एक्शन क्या लेना है, वो एक्शन, वो एक्शन वाले जो इंपल्सेस हैं वो आपकी एक मोटर न्यूरॉन की चेन के थ्रू भेज दी जाएंगी, यानी सेंसरी न्यूरॉन से ही आपकी चेन नहीं भेजी जाएगी, यानी आपको जो एक्शन लेना है वो सेंसरी न्यूरॉन की चेन से नहीं जाएगी, वो दूसरी न्यूरॉन की चेन से जाएगी। क्योंकि आपने देखा होगा कि न्यूरॉन्स में जो, उम, ट्रैवलिंग होती है मैसेज की, इम्पल्सेस की, वो एक ही डायरेक्शन में होती है, यानी कि आपका जो सेल बॉडी है डेंड्राइट, डेंड्राइट से नर्व एंडिंग की तरफ होती है, कभी इस तरफ से पाथवे नहीं फॉलो होता है। मैसेज हमेशा ब्रेन में इंपल्सेस हमेशा डेंड्राइट से सेल बॉडी, सेल बॉडी से एक्सॉन, एक्सॉन से नर्व एंडिंग की तरफ चलती है, कभी इस तरफ ट्रैवल नहीं करती। तो भाई अगर आपको मैसेज इधर भेजना है तो आपको दूसरे तरीके के न्यूरॉन्स चाहिए जो इस तरह से अलाइन हो। क्लियर। तो सेंसरी न्यूरॉन से मैसेज आया, स्पाइनल कॉर्ड में डिकोड हुआ, वहाँ पर इसको कन्वर्ट किया गया किसमें, मोटर इंपल्सेस में, और ये मोटर न्यूरॉन की एक सीरीज से, यानी ये न्यूरॉन्स आपस में अटैच हो गए। अगर, अगर दूरी काफ़ी है तो काफ़ी ज़्यादा मोटर न्यूरॉन्स इन्वॉल्व होंगे, दूरी कम है तो एक दो मोटर न्यूरॉन्स इन्वॉल्व होंगे। ठीक है, यहाँ से इंपल्सेस जाएंगे। अब ये देखना होता है कि जो आपको एक्शन लेना है वो एक्शन अगर इसी पार्ट पे लेना है, यानी इसी को एक्शन लेना है, तब तो ये नर्व इंपल्सेस जो होंगी वो इंपल्सेस जो होंगी मोटर न्यूरॉन से इसी पॉइंट ए पर चली जाएंगी। लेकिन अगर जो जो मैसेज जो आपको, अ, एक्शन लेना है वो एक्शन किसी दूसरे पार्ट से लेना है, यानी पार्ट बी से लेना है, तो वो मोटर न्यूरॉन्स पार्ट बी को जाएंगी। तो जिस पार्ट पर, जिस पार्ट पर इंपल्सेस जाती हैं, जिस पार्ट पर एक्शन लेने वाली इंपल्सेस जाएंगी, वो पार्ट आपका कहलाएगा इफेक्टर। ठीक है, यानी इफेक्टर वो पार्ट हुआ बॉडी का जिस पर मोटर इंपल्सेस आ रही है मोटर न्यूरॉन से, यानी कि क्या एक्शन लेना है, हमको क्या रिएक्शन देना है, बॉडी में रिएक्शन क्या देना है, वो रिएक्शन, वो एक्शन लेने के लिए जिस पार्ट पर स्पाइनल कॉर्ड से मैसेज आता है वो पार्ट आपका कहलाता है इफेक्टर न्यू। ठीक है, तो इसमें, अ, Reflex एक्शन और Reflex arc में देखिए, Reflex एक्शन में आपकी तीन चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं।
एक स्टिमुलस, सॉरी तीन से ज़्यादा चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं, तो क्या क्या चीज़ें मेन है। स्टिमुलस जो स्टिमुलेट करेगा Reflex एक्शन के लिए, रिसेप्टर जो स्टिमुलस को रिसीव करेगा, सेंसरी न्यूरॉन की पूरी चेन जो मैसेज को ट्रांसफर करेगी स्पाइनल कॉर्ड को, स्पाइनल कॉर्ड एक्शन लेगा, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड डिसाइड करेगा कि क्या एक्शन लेना है। अब ये जो एक्शन लेने वाली इंपल्सेस हैं, ये इंपल्सेस एक मोटर न्यूरॉन के थ्रू इफेक्टर पर भेजी जाएंगी, जिसको एक्शन लेना है तो एक्शन लेना है इफेक्टर को, यानी कि जो, जो आप रिएक्ट करेंगे वो किससे रिएक्ट करेंगे, इफेक्टर से रिएक्ट करेंगे। तो यहाँ मोटर न्यूरॉन्स की पूरी चेन इफेक्टर बी पर जा रही है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने कहा कि पिन अगर आपकी हाथों में चुभा, पिन अगर आपके हाथों में चुभ रहा है तो आप हाथ को, या कांटा आपके हाथों में कहीं आप चल रहे हो, कांटा बगल में आपके हाथों में चुभ गया, तो आप हाथ हटाते हो ना, तो हाथ पूरा का पूरा हाथ पीछे लाते हो। तो जब हाथ का मूवमेंट करते हो आप, तो हाथ के मूवमेंट में आपकी जो बाइसेप्स और ट्राइसेप्स की मसल्स हैं और जो एल्बो की मसल्स हैं वो एक्शन लेती हैं। यानी कि अगर आपका ये हाथ है, ठीक है, और अगर कांटा कहीं आपके यहाँ पर चुभता है तो आप हाथ को हटाने के लिए यहाँ की जो मसल्स होती हैं, यहाँ की जो मसल्स होती हैं एल्बो की, ठीक है, ये जो आपकी फिस्ट की मसल्स होती हैं, सॉरी ये जो आप ये इस पार्ट की जो मसल्स होती हैं दिस, और बाइसेप ट्राइसेप्स और एल्बो की जो मसल्स होती हैं, इनको मूव करना पड़ता है, ये स्ट्रेच करती हैं तभी मूव करता है। इसलिए जो कांटा तो यहाँ चुभा, आपने मैसेज भेजा स्पाइनल कॉर्ड को, लेकिन इसके बाद जो एक्शन लेना है वो इनको लेना है, क्योंकि जब ये काम करेंगे तब आपका हाथ हटेगा। इसलिए जो एक्शन वाले इंपल्सेस होंगी वो किस पर आएंगी, इन चीज़ों पर आएंगी, यानी इन मसल्स पर आएंगी, तो इनको हम लोग बोलेंगे इफेक्टर, राइट। तो रिसेप्टर वो पार्ट होगा जिस पार्ट पर स्टिमुलस एक्ट हुआ है, इफेक्टर वो होगा जो इस स्टिमुलस, इस स्टिमुलस के लिए एक्शन लेगा। ये, ये एक्शन, जो एक्शन लेना है प्रॉपर वो कहाँ से बच जाए, स्पाइनल कॉर्ड से। तो इसमें इतनी सारी सीरीज इन्वॉल्व होती हैं, क्लियर। तो Reflex एक्शन सडन रिस्पॉन्स होते हैं, स्पॉन्टेनियस, काफ़ी तेज काफ़ी क्विक रिस्पॉन्स होते हैं, which does not require thinking, जिसमें ब्रेन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, सीधा वो स्पाइनल कॉर्ड एक्शंस लेते हैं, ठीक है। इसमें चार चीज़ें मेनली जो इन्वॉल्व होती हैं, एक आपका स्टिमुलस, रिसेप्टर, सेंसरी न्यूरॉन की chain, spinal cord, motor neuron और इफेक्टर, क्लियर। अब हम लोग इसको एक फिगर से देखते हैं, स्पाइनल कॉर्ड के एक स्ट्रक्चर को देखते हुए देखते हैं कि क्या-क्या इसमें चीज़ें एग्जैक्टली होती हैं, ठीक है। अब इस पार्ट को देखिए, जैसे पहले यहाँ समझाते हैं कि स्ट्रक्चर कहाँ से आया है। ये आपका ब्रेन है और ये नीचे की तरफ स्पाइनल कॉर्ड आती हुई, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। अब आपको स्पाइनल कॉर्ड, जैसे एक ये, ये पेन है ना, ये रॉड की तरीके से पेन है ये पूरी, ठीक है, ये आपकी होगी स्पाइनल कॉर्ड। अब स्पाइनल कॉर्ड का एक सेक्शन कट करना है हमको, यानी स्पाइनल कॉर्ड को आप यहाँ से कट कर दीजिए, यहाँ से आप स्पाइनल कॉर्ड को कट करके इसको निकालिए। तो जैसे हमने कहा कि हमें इसके अंदर रॉड के अंदर क्या है इसको अगर देखना है तो इसे कहीं से कट करना होगा ना इस तरीके से। तो अगर आप इसको कट करेंगे तो कट करने के बाद देखिए, जैसे मान लेते हैं हमने यहाँ से इसको कट कर दिया, तो कट करने के बाद इसका ये पोर्शन दिखेगा इस तरीके से, ये, ये दिख रहा है ना, बिल्कुल यही वाली जो इमेज है, ये जो सर्कल वाली इमेज है जो कट होके आया है, यही इमेज यहाँ पर दिखाई गई। ये आपका स्पाइनल कॉर्ड का टीएस सेक्शन है। अगर स्पाइनल कॉर्ड को यहाँ से कट किया जाए और कट करने के बाद इसको इस तरीके से करके देखा जाए, यानी इस तरीके से, ये इस तरह की इमेज अगर देखी जाए तो ये जो आपकी इमेज होगी, ये जो गोल वाली जो इमेज है, ठीक है, इसकी इमेज हम लोग कहाँ बना रहे हैं, ये बना रहे हैं, दिस इज द पार्ट, ये आपका स्पाइनल कॉर्ड है। अब आपको ये भी बता दें कि जो बॉडी में स्पाइनल कॉर्ड होती है, स्पाइनल कॉर्ड से बहुत सारी नर्व्स इस तरीके से निकलती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपकी स्पाइनल कॉर्ड हो गई, ठीक है। अब स्पाइनल कॉर्ड से नर्व्स इस तरीके से यहाँ से इस रीजन में और इस रीजन में इस तरीके से निकलती हैं, ठीक, क्लियर। अब इसी को हम लोगों ने यहाँ से कट किया है ये, ये सेक्शन, और देखना, देखने शुरू, तब यहाँ भी नर्व्स आपको दिखेंगी, इस तरह भी नर्व्स दिखेंगी, वही हम लोग स्ट्रक्चर देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें आपको रिफ्लेक्स पाथवे दिखाने जा रहे हैं। ये आपका स्पाइनल कॉर्ड का एक सेक्शन हो गया, स्पाइनल कॉर्ड को जो हम लोगों ने गोल कट किया है। स्पाइनल कॉर्ड का ये रीजन देख रहे हैं, ये किनारे का रीजन, ये इसको बोलते हैं हम लोग व्हाइट मैटर, और जो अंदर का मैटर है जो हमने डॉट कर रखा है इसको बोलते हैं grey matter. Grey matter actually में वो होता है जहाँ पर जो सेल, जो हमारी न्यूरॉन्स होती हैं, उनकी जो सेल बॉडीज़ होती हैं वो जहाँ कंसनट्रेटेड होती हैं, उसी वही वही सी एन एस सिस्टम में, यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जहाँ जहाँ भी जो सेल बॉडीज़ होती हैं, बॉडी का जो साइटॉन था, ठीक है, जो सेल बॉडीज़ थी वो एक जगह इकट्ठा कंसनट्रेटेड होती हैं, उस रीजन, वही रीजन बनाता है आपका ग्रे मैटर। और जो एक्सॉन वाला पार्ट होता है वो, वो जिस रीजन में होता है वो वाइटिश कलर का होगा और वो बनाता है आपका वाइट मैटर। याद रखिएगा। ब्रेन में भी हर जगह ग्रे मैटर वाइट मैटर आप पढ़ेंगे तो ग्रे मैटर जान जाइए सेल बॉडीज जहाँ कंसनट्रेटेड है वो आपका ग्रे मैटर है, और आपकी जो, अ, जो आपकी एक्सॉन्स हैं, जो लंबी वाली एक्सॉन्स, वो जिस रीजन में ज़्यादा कंसनट्रेटेड इकट्ठा होंगी वो वाइटिश कलर का होगा, ठीक है। अब इसमें देखिए ये आपका, अ, इस पोर्शन को देखिए, ये जो ऊपर की तरफ देख रहे हैं ये एक्चुअली में ये, ये पोर्शन आपका डॉर्सल है और नीचे वाला पोर्शन आपका वेंट्रल है। ये इस वजह से है क्योंकि जैसे कहने का मतलब है कि स्पाइनल कॉर्ड में जैसे आपने ये कट किया, ये देखिए ये, ये तो जो पीठ की तरफ होता है, पीठ वाला जो पोर्शन होता है वो आपका डॉर्सल होता है, और जो फ्रंट रीजन होता है, जो बैक पोर्शन होता है वो डॉर्सल, जो फ्रंट पोर्शन होता है वेंट्रल। तो अगर बॉडी में स्पाइनल कॉर्ड किसी की है तो स्पाइनल कॉर्ड को अगर हम इस तरीके से देखेंगे, यहाँ से हमने कट किया तो पीछे वाला ये बैक साइड का हो गया ना डॉर्सल पोर्शन, और ये क्या हो गया सामने का तो फ्रंट पोर्शन, वही हम लोग देख रहे हैं। ये ये बैक साइड का जो पीठ की तरफ है और ये वेंट्रल पोर्शन जो आपके स्टमक की तरफ है, ठीक। तो इसमें देखिए आप देख रहे होंगे ये दो हॉर्न्स निकले हैं, सींघे जैसे होती हैं, दो हॉर्न्स ऊपर दो हॉर्न्स नीचे। तो जो ऊपर की सींघे हैं एक्चुअली में पीठ की तरफ है, क्योंकि हम लोग ये स्पाइनल कॉर्ड ऐसे रखी हुई है, ठीक है। ये तो ये वाला पोर्शन आपका डॉर्सल हो गया, ये वाला पोर्शन आपका इधर का पोर्शन आपका वेंट्रल हो गया, इधर वाला पोर्शन आपका डॉर्सल हो गया, ठीक है। पीछे का ये रीजन आपका डॉर्सल हो गया, ये फ्रंट का रीजन आपका वेंट्रल हो गया। तो इसमें जो है दो सींघे पीछे की तरफ निकली है, दो सींघे आगे की तरफ निकली। ये देखिए ये, ये इनको बोलते हैं डॉर्सल हॉर्न, डॉर्सल हॉर्न, और ये वाले आपके हो गए वेंट्रल हॉर्न। क्लियर। इसमें आपको इतना ही जानना। इसके बाद देख रहे हैं कि ये जो ग्रे मैटर है, यानी जो स्पाइनल कॉर्ड का थोड़ा सा सेक्शन है वो यहाँ से निकलेगा। ये स्पाइनल कॉर्ड का सेक्शन ये भी कहलाएगा। ये सेक्शन देख रहे हैं, ये एक ट्यूब निकली है ये, और एक ट्यूब ये निकली है। ये जो पार्ट है, ये पार्ट आपका हो गया डॉर्सल नर्व रूट। एक्चुअली में डॉर्सल नर्व रूट जो होता है इसमें हमेशा सेंसरी न्यूरॉन्स चलते हैं। सेंसरी न्यूरॉन्स जो होते हैं, सेंसरी न्यूरॉन की जो चेन होती है वो हमेशा कहाँ से आती है, डॉर्सल नर्व रूट से आती है। और जो एक्शन लेने वाले हो, इम्पल्सेस होते हैं जो ट्रांसमिट किए जाते हैं मोटर न्यूरॉन से, वो हमेशा कहाँ से निकलती है? वेंट्रल हॉर्न से निकलती हैं, वेंट्रल नर्व रूट से निकलती है। तो ये डॉर्सल नर्व रूट है और ये वेंट्रल नर्व, यानी कि सेंसरी न्यूरॉन के लिए अलग पाथवे है और मोटर न्यूरॉन्स के लिए अलग पाथवे है। क्लियर? और प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग कहाँ की जाएगी? आपकी इस ग्रे मैटर में किया जाएगा। क्लियर? तो एक पाथवे हो गया सेंसरी न्यूरॉन का। तो ये जो पाथवे है यहाँ पर एक से ज़्यादा न्यूरॉन्स के चेन हो सकती है। जैसे तार आपने एक दिशा में भेजा तो हो सकता है कि आप एक पाइप में कई सारे तारे जो एक डायरेक्शन में भेज रहे हो को इकट्ठा कर दो। तो यहाँ ऐसा तो है नहीं कि ये रीजन सिर्फ एक ही पार्ट को मैसेज दे रहा है, कई सारे पार्ट के लिए ये रूट, यहाँ से बहुत सारी न्यूरॉन्स निकल रही होंगी। तो न्यूरॉन्स का पूरा एक जो है गट्ठर यानी पूरी एक चोटी कह सकते हैं, इस रीजन से निकलती है। लेकिन इस रीजन से सारे के सारे जो होते हैं, सॉरी आ रही होती हैं, ठीक है, आ रही होती हैं। तो ये क्योंकि सेंसरी न्यूरॉन है तो ये मैसेज लेकर आता है हमेशा। तो ये जो पूरी यहाँ पर मैंने एक ही दिखाया क्योंकि हमको एक ही से एग्जाम्पल क्लियर करना है। तो बहुत सारी न्यूरॉन्स, सेंसरी न्यूरॉन की जितनी भी चेन्स होती हैं वो सारी की सारी डॉर्सल रूट से इंटर करती हैं। और जो एक्शन लेने वाली मोटर न्यूरॉन्स की चेन होती है वो हमेशा वेंट्रल नर्व रूट से निकलती है। आपका हो गया वेंट्रल नर्व रूट, ठीक है। Ventral nerve root ventral horn से आकर अटैच्ड होता है और डॉर्सल नर्व रूट आपका डॉर्सल हॉर्न से आकर अटैच्ड होता है। क्लियर? अब देखते हैं एक एक्शन। ये देखिए एक एक्शन को देखकर Reflex एक्शन को समझने की कोशिश करते हैं, उसके बाद क्लियर हो जाएगा। जैसे मान लेते हैं हॉट प्लेट अचानक आपने टच किया, अब ये हॉट प्लेट जब आपने टच किया तो आपकी स्किन के ऊपर क्या है? थर्मोरिसेप्टर्स, ठीक। तो ये हॉट प्लेट आपके लिए हो गया स्टिमुलस। क्लियर? हॉट प्लेट आपके लिए स्टिमुलस हो गया। अब ये मैसेज ब्रेन को जाना है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को जाना है और तुरंत ही आपको एक्शन लेना है क्योंकि जलती हुई चीज़ आपकी स्किन को डैमेज कर सकती है, आपके हाथों को नुकसान पहुंचा सकती है। तो अब इसमें सोचने समझ समझने की जरूरत तो है नहीं कि भाई अब सोचना है कि कितना नुकसान करे क्या नहीं। आपको सीधा एक्शन है कि आपको बॉडी को पता है कि जो हीट है ये किस लेवल की हीट, यानी कि 90 डिग्री 100 डिग्री सेंटीग्रेड की जो हीट है ये हमारी बॉडी के लिए खतरनाक है, तो उसको तुरंत एक्शन लेना है कि बॉडी पार्ट को रिमूव करिए, ठीक है। तो यही जो एक्शंस होते हैं ये Reflex एक्शंस होते हैं, इनको हमेशा स्पाइनल कॉर्ड ही डील करता है, ब्रेन को जरूरत नहीं होती इसमें। तो पहले देखते हैं स्टिमुलस आपका ये हो गया हॉट प्लेट, ये आपका स्टिमुलस के तरीके से काम कर रहा है। अभी जो आपकी जितनी स्किन्स हैं इस स्किन पर क्या होता है, थर्मोरिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर थर्मोरिसेप्टर्स हैं, थर्मोरिसेप्टर्स आपके क्या हो गए एक्चुअली में सेंसरी ऑर्गन्स। स्किन ही आपकी सेंसरी ऑर्गन है, लेकिन अगर कोई स्पेशल रिसेप्टर उस पर काम कर रहा है तो उसको हम लोग स्पेशली स्पेशली जो है सेंसरी ऑर्गन्स का ही नाम दे रहे हैं। खैर यहाँ पर जो आपका स्किन है इसी को आप कह सकते हो सेंसरी ऑर्गन, यही आपका कहलाएगा रिसेप्टर, क्योंकि मैसेज तो हॉट प्लेट को किसने टच किया, स्किन के टच में आया है, तो स्किन ही आपका किसके तरीके से काम कर रही है, रिसेप्टर की तरह से काम कर रही है, यानी मैसेज को रिसीव कर रही है। स्टिमुलस को रिसीव करने का काम कौन कर रही है, स्किन कर रहे हैं, या इस पर स्पेशल मौजूद स्पेशल सेंसरी रिसेप्टर्स काम कर रहे हैं। तो ये आपका ये पार्ट आपका हो गया जिस पार्ट पे टच हुआ और जिसने इस हीट को जो है एक्वायर किया, इस मैसेज ये इम्पल्स जो इस आ, कह सकते हैं कि यानी कि जो हीट को सेंस जिसने किया वो पार्ट आपका हो गया रिसेप्टर, यानी इसने स्टिमुलस को रिसीव किया, ठीक। और रिसेप्टर के पास क्या होना है, अब ये सेंसरी न्यूरॉन्स की एक पूरी चेन, सेंसरी न्यूरॉन देखिए मैंने किस तरह अटैच किया है, साइटॉन सेल बॉडी और ये nerve ending, cell cell body nerve ending, cell body nerve ending, इस तरह की चेन, क्योंकि मैसेज इस तरह ट्रांसमिट होना है और मैसेज हमेशा सेल बॉडी टू नर्व एंडिंग ट्रांसमिट होता है। तो अब यहाँ से लेकर ये पूरी एक पाथवे यानी न्यूरॉन्स की पूरी एक चेन अब ये मैसेज लेकर जाएगी स्पाइनल कॉर्ड को। तो देखिए ये मैंने पाथवे दिखाया, ये न्यूरॉन्स अटैच्ड हैं आपस में, देखिए ये पूरी चेन, ये रेड वाली, ये पूरी चेन डॉर्सल रूट से होते हुए कहाँ पर आई, grey matter of the spinal cord में आई। तो ये जो आपका पूरी चेन है, इस चेन को हम लोग बोलते हैं एफरेंट न्यूरॉन की चेन, यानी चेन ऑफ एफरेंट न्यूरॉन, या इसको बोलते हैं एफरेंट पाथवे। देखिए लिखा है मैंने एफरेंट न्यूरॉन, या आप कह सकते हैं सेंसरी पाथवे। सेंसरी पाथवे यही होगा, या एफरेंट पाथवे भी बोलते हैं इसको, या एफरेंट न्यूरॉन भी बोलते हैं, लेकिन एक्चुअली में यह है क्या सेंसरी न्यूरॉन्स हैं। ठीक है, कुछ बुक में आपको अलग अलग मिलेगा। तो सेंसरी न्यूरॉन की चेन हो गई, क्लियर। इन ये इन, इसको इन्हीं को बोलते हैं हम लोग एफरेंट पाथवे या एफरेंट न्यूरॉन का जो pathway, pathway of afferent neurons, afferent pathway ही आप कहिए, ठीक है। इसमें सेंसरी न्यूरॉन्स आपके मैसेज लेकर आए। अब क्या होगा, सीएनएस के अंदर जो इस मैसेज को रिसीव करेंगी वो आपकी स्पेशल टाइप की न्यूरॉन्स होंगी, जिनको हम लोग बोलते हैं रिले न्यूरॉन्स या इंटर न्यूरॉन्स। रिले और इंटर न्यूरॉन्स ये आपके न्यूरॉन्स सीएनएस में होते हैं और ये मैसेजेस को रिसीव करते हैं, इनको डिकोड करते हैं। ये एक तरह का मॉड्यूलेटर होता है जो करता क्या है, ये इसी को ही एक्शन लेने वाली, यानी कि जो एक्शन लेने का जो इम्पल्स है वो यही भेजेगा। तो जो आपका रिले और इंटर न्यूरॉन है, यही आपका एक्शन लेने, क्या एक्शन प्रॉपर लेना है यही डिसाइड करेगा। क्लियर। तो ये आपके एक्चुअली में कनेक्टिंग न्यूरॉन्स हो गई। ये क्या करेंगी, अब मैसेज को, इस इंपल्स को सेंसरी न्यूरॉन से इसने रिसीव किया और रिसीव करने के बाद ये इसको डिकोड करेगा, ठीक है, इसको मॉड्यूलेट करेगा, यानी इस इंपल्स को चेंज करने के लिए, चेंज करके अब मोटर पाथवे से भेज देगा, यानी कि एक्शन जो लेना है। अब एक्शन मैसेज लेकर तो सेंसरी न्यूरॉन आए थे, लेकिन अब ये इसने मैसेज रिसीव किया और अब ये डिसाइड कर रहा है कि अब हमें हॉट प्लेट से हाथ हटाना है। तो ये मैसेज भेजने के लिए रिले न्यूरॉन क्या करेगा, एक अलग न्यूरॉन्स की पाथवे को भेजेगा और उस जगह भेजेगा जहाँ पर एक्शन लेना है। तो ये जो आपका इंटर न्यूरॉन हुआ, वेंट्रल रिले, इनको हम लोग स्पेशली रिले या वेंट्रल इंटर न्यूरॉन बोलते हैं, ये आपके सीएनएस में होते हैं और यही इंपल्सेस को रिसीव करते हैं और यही सेंसरी इंपल्सेस को कन्वर्ट करते हैं मोटर इंपल्सेस में और मोटर न्यूरॉन के थ्रू भेज देते हैं। तो आपके रिले न्यूरॉन, रिले न्यूरॉन्स हो गए, ये कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। देखिए इसका जो नर्व एंडिंग था वो इस इंटर रिले न्यूरॉन के सेल बॉडी से अटैच्ड हुआ। अब यहाँ से मैसेज जो है कन्वर्ट हुआ और अब ये मैसेज जा रहा है किसमें, मोटर न्यूरॉन से थ्रू। मोटर न्यूरॉन से एक्शन लिया जाना है। एक्शन लेने वाले जो मैसेजेस होते हैं वो हमेशा मोटर न्यूरॉन से होकर जाते हैं। तो ये जो आपका पाथवे होगा इसको बोलते हैं इफरेंट न्यूरॉन पाथवे। हमने यहाँ पे इफरेंट न्यूरॉन ही लिख दिया है, इफरेंट न्यूरॉन भी कह सकते हैं आप, मोटर न्यूरॉन ही स्पेशली, लेकिन है क्या, ये मोटर न्यूरॉन्स है, लेकिन इसको हम लोग बोलते हैं इफरेंट पाथवे। एफरेंट पाथवे जिससे मैसेज आता है, इफरेंट पाथवे जिससे मैसेज जाता है कि क्या एक्शन लेना है। क्लियर। तो ये जो न्यूरॉन्स हैं, देखिए अब इनका अटैचमेंट दूसरे तरीके से हो गया, यहाँ से इस तरह से अटैचमेंट थी और यहाँ से अटैचमेंट इस तरह से होगी। जाहिर सी बात है क्योंकि अब इंपल्सेस इधर से इधर ट्रेवल करनी तो cell body nerve ending, cell body nerve ending इस तरह अटैच हो जाएगी।
अब इस तरह से अटैचमेंट देखिए, यहाँ से क्या हुआ, इंपल्सेस रिले न्यूरॉन से होते हुए इस पाथवे से होते हुए कहाँ गए। अब चूंकि हाथ को हटाने के लिए मूवमेंट किसको करना होगा, जो बाइसेप ट्राइसेप और एल्बो की मसल्स हैं उनको तो मूवमेंट करना होगा, तो मैसेज किसको जाना है, यानी कि हाथ को रिमूव करने का मैसेज किसके पास जाना है, जो आपकी मसल्स इस जो आपकी मसल्स हैं बाइसेप्स ट्राइसेप्स और एल्बो की जो हैंड की मसल्स हैं उनको जाना है, इनको नहीं जाना है। क्लियर? तो क्योंकि तभी आप पूरा का पूरा हाथ हटा पाओगे, यानी जब झटके से हाथ हटाते हो ना, ऐसा तो होता नहीं कि सिर्फ आपने उंगली हटा ली, आप देखते हो कि कभी आपको करंट लगा तो आप फटाक से पूरी बॉडी हटाते हो, तब आपको एक सडन एक्शन लेना होता है, जिसमें पूरा का पूरा बॉडी पार्ट रिमूव होता है। तो इसके लिए आपको जो एक्शंस इन मसल्स को लेना है, ठीक। ये, ये आपकी स्पेशली मसल्स हैं जिन पर मोटर न्यूरॉन्स इंपल्सेस लाकर भेजेंगी, एक्शन वाली इंपल्सेस, ये आपके कहलाते हैं आपके इफेक्टर। तो यहाँ पर बाइसेप्स और एल्बो मसल्स आपके हो गए इफेक्टर, और ये जो न्यूरॉन्स हो गए ये आपके हो गए मोटर न्यूरॉन्स। क्लियर? तो ये जो पूरा का पूरा पाथवे है, ये जो पूरा का पूरा पाथवे यानी कि स्टिमुलस यहाँ से रिसीव हुआ, एफरेंट पाथवे से होता हुआ गया सीएनएस स्पाइनल कॉर्ड को, डॉर्सल नर्व रूट और डॉर्सल हॉर्न से होते हुए रिले, रिले, रिले जो न्यूरॉन्स थे, इंटर न्यूरॉन्स जिनको हम इंटर न्यूरॉन्स भी बोलते हैं, इन्होंने मैसेज को प्रोसेस किया। इसके बाद मोटर न्यूरॉन्स को भेजा रिसेप्टर्स पर, सॉरी इफेक्टर्स पर, और इफेक्टर ने एक्शन ले लिया, हाथ को रिमूव कर लिया। ये पूरा का पूरा whole pathway, this whole pathway is called actually is called reflex arc. The whole pathway यानी स्टिमुलस रिसीव होना, स्टिमुलस रिसीव होना, रिसीव होने के बाद ये ट्रेवल करके सीएनएस को जाना, सीएनएस से एक्शन लेने वाले इंपल्सेस वापस इफेक्टर को जाना और एक्शन ले लिया, ले लिया जाना, यानी एक, एक एक्शन हो जाना। इस पूरे होल पाथवे को हम लोग बोलते हैं Reflex arc. तो Reflex action क्या है, वो तो सडन रिस्पॉन्स है। रिफ्लेक्स पाथ, Reflex arc क्या है एक्चुअली, मतलब pathway, the whole pathway followed to create a reflex action. Reflex action को क्रिएट करने के लिए जो टोटल पूरा पाथवे फॉलो हुआ वो हो गया आपका Reflex arc. क्लियर? तो ये स्पाइनल कॉर्ड का परसेप्शन हो गया। इस तरह से रूट्स यहाँ भी कुछ भाई बॉडी में, पूरी बॉडी में स्किन, पूरी बॉडी में स्किन, पूरी बॉडी में हर जगह कहीं ना कहीं तो एक ही जगह चैनल पाथवे होगा नहीं। अब कुछ देखिए ये आपका कुछ चैनल्स इधर तरफ, इस तरह से आपके जो है ये पूरे पूरे स्पाइनल कॉर्ड से, पूरे के पूरे स्पाइनल कॉर्ड से देखिए ये ये रूट्स आपके दिख रहे हैं, इस तरह से हर बॉडी में हर डिफरेंट डिफरेंट पार्ट पर नर्व्स जाती हैं और आती भी हैं। ये जो मैंने आपको दिखाया ना, इसमें ये बंडल्स होते हैं एक्चुअली में, इसमें मोटर न्यूरॉन्स की एक चेन होती है और सेंसरी न्यूरॉन की एक चेन होती है। तो मैंने यही पार्ट आपको कट करके, ये पार्ट आपको कट करके यहाँ पर दिखाया है, ठीक है। ये डिफरेंट पार्ट को जो ली गई इस तरीके से, और ऊपर स्पाइनल कॉर्ड की जो चेंज होती है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट को जो है सेंसरी और मोटर न्यूरॉन्स भेजती हैं। ये आपका हो गया पूरा का पूरा Reflex action या Reflex arc. अब इसका जो नोट्स है इसका क्लिक आपको हम भेज देंगे, ठीक है, उसको आप बना सकते हैं, जो भी इसमें प्रॉब्लम होगी आप पूछ लीजिएगा। Okay, thank you.